प्रिय मित्रों, आज हम चरणामृत या पंचामृत क्या है इसके बारे में कुछ जानकारी देंगे। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। शास्त्र पुराणों में कहा गया है कि जल तब तक जल ही रहता है जब तक भगवान के चरणों में से नहीं लगता है, और जैसे ही भगवान के चरणों में लगा या स्पर्श हुआ तब वह अमृत रूप होकर चरणामृत बन जाता है। चरणामृत के संबंध में वामन पुराण में एक कथा प्रचलित है कि जब विष्णु भगवान का वामन अवतार हुआ तो ये राजा बलि की यज्ञशाला में दान लेने गए, तब उन्होंने मात्र तीन पग में ही पूरे दुनिया को नाप लिया। जब उन्होंने पहले पग में नीचे के लोग नाप लिए और दूसरे पग में ऊपर के लोग को नापने लगे, तो जैसे ही ब्रह्म ब्रह्मलोक में उनका चरण गया तो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में से जल लेकर भगवान के चरण धोए और फिर चरणामृत को वापस अपने ही कमंडल में सुरक्षित रख लिया। यह चरणामृत ही हमारी पवित्र गंगा जी बन गई, जो आज भी सारे संसार के पापों को धो रही है। प्रभु के चरणामृत में केवट सब सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि पद पखारी जलपान करी आप सहित परिवार। केवट ने श्री राम के चरणों को धोकर सारे परिवार सहित स्वयं उस जल को पीकर पहले उस महान पुण्य के द्वारा अपने पितरों को भवसागर से पार कर फिर आनंद पूर्वक प्रभु श्री रामचंद्र जी को गंगा पार ले गए। हम मंदिर में जाते हैं तो देखते हैं कि पंडित जी हमें चरणामृत देते हैं। हम इसकी महिमा और बनाने की प्रक्रिया को कभी भी विशेष रूप से हम लोग ध्यान नहीं देते हैं। शास्त्रों में वर्णित है कि चरणामृत आखिर में है क्या। अकाल मृत्यु हरणं सर्व व्याधि विनाशनम विष्णु पादोदक पीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते। इसका अर्थ होता है कि भगवान विष्णु के चरणों का अमृत रूपी जल सभी तरह के पापों का नाश करने वाला है। यह औषधि के समान है, जो चरणामृत का सेवन करता है उसका पुनर्जन्म नहीं होता है। श्री रामचरित मानस में भी चरणामृत का वर्णन है कि एक बार वशिष्ठ मुनि आए, जहाँ राम सुखधाम सुहाए, अति आदर रघुनायक किन्हा, पद पखारी पादोदक लिन्हा। एक बार मुनि वशिष्ठ जी वहाँ आए जहाँ सुंदर सुख के धाम श्री राम थे। श्री रघुनाथ जी ने उनका बहुत ही आदर सत्कार किया और उनके चरण धोकर चरणामृत लिया।
चरणामृत श्रद्धा पूर्वक हमेशा दाएँ हाथ में लेना चाहिए तथा मन को शांत कर ग्रहण करना चाहिए। चरणामृत ग्रहण करने के पश्चात कभी भी उसके बाद हाथ से सिर को पोंछना नहीं चाहिए। इससे सकारात्मक के स्थान पर नकारात्मकता की वृद्धि होती है। चरणामृत पीकर जीवन में शुभ काम करने से निश्चित सफलता प्राप्त होती है। चरणामृत का सिर्फ़ धार्मिक ही नहीं, अपितु वैज्ञानिक महत्व भी है। आयुर्वेदिक मतानुसार तांबे के पात्र में अनेक रोगों के को नष्ट करने की शक्ति होती है, जो इसमें रखे जल या चरणामृत में आ जाती है। तुलसी पत्र इसमें डालने की परंपरा है, जो रोगनाशक क्षमता उत्पन्न करता है। तुलसी चरणामृत बुद्धि स्मरण और शक्तिवर्धक है। पंचामृत का अर्थ होता है पाँच अमृत, दूध, दही, घी, शहद एवं शक्कर को मिलाकर पंचामृत बनाया जाता है। देसी गाय का दूध, दही एवं घी पंचामृत के लिए स्वास्थ्यवर्धक एवं अति पवित्र ही नहीं, श्रेष्ठतम माना गया है। पंचामृत का सेवन करने से शरीर पुष्ट ही नहीं, अपितु रोग मुक्त होता है। भगवान को पंचामृत से स्नान कराना चाहिए। पंचामृत दूध, देसी गाय का दूध पंचामृत का प्रथम भाग है। यह शुभ्रता, पवित्रता का प्रतीक है, अर्थात हमारा जीवन दूध की तरह निष्कलंक होना चाहिए। दही दही का गुण है कि यह दूसरे को अपना जैसा बनाता है। शीतल दही चढ़ाने का तात्पर्य यही है कि पहले हम ईश्वर के समक्ष निष्कलंक हो तथा दूसरों को भी ऐसा बनाने का प्रयास करें। घी भी देसी गाय का होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये स्निग्धता और स्नेह का प्रतीक है। हम परिवार और समाज में स्नेह उक्त बनाए रखें। शहद मीठा होता है, शक्तिवर्धक होता है और इससे हमें शक्ति प्राप्त होती है। शक्तिशाली व्यक्ति ही समाज का कल्याण कर सकता है। शहद जीवन में मीठी वाणी बोलने की प्रेरणा देता है और शक्कर शक्कर मिठास का प्रतीक है। शक्कर जीवन में मिठास उत्पन्न करती है तथा राग द्वेष की कड़वाहट को समाप्त कर मधुर व्यवहार की प्रेरणा देती है। यही पाँच गुण जो है पंचामृत के है कि जो हमारे जीवन को संसार में जन्म लेने उसके कर्तव्यों को पूरा करने की प्रेरणा देते हैं। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए।